असलाम लेकुम आदाब नाजरीन आप देखरें शुवम चैनल इद्रीज फलाही का ओफिशल पेज हमारे साथ इस वाकत साविका मिनेस्टर साविका MLA डोडा अब्दुलमजीर वानी साथ हैं आप सबको मालूम है कि तक्रीबन 10 साल के वक्ते के बाद 2024 के अंदर SMD इंतखाबत जमो किश्मिर के अंदर हो रहे हैं और इसी सिलसले में फिर से इन्होंने एक पर पंजाजमाई के लिए फॉर्म भरा है मेंडेट मिला है इनको DPAP से सबसे पहले आपसे जानकर लेने की कोशि मेरे मेरे लोग बागयूर हैं मेरे लोग बहुत बड़ी सोच रखते हैं जिनको मैंने जब आमले बना मैं तो उस वक्त मैंने अपने लोगों को खुद कहाता है आप खुद आमले हैं तो मेरे अलाकों के अंदर इंशानला मुझे उमीद है एक यकीन है कि अल्ला पे कि इतने पिगाओं मेरे हैं लोड़ा से पीछे ये बड़ जड़कर हिसा लेंगे और इंशानला जीत हमारी निश्चत है आप मुझे ये बताए जब आप सबसे पहले अमले बने थे उससे पहले के हालात किस किसम के थे जिस वक्त में आप अमले बने थे और उसके बाद क्या हुआ देखे दोजार दो से पेश्टर भी लोगों ने सरकाने चलाई उख देखी और दोजार दो से पहले चालीस साल या बचीज साल बसल सल एक जमाद में उखुमत की लगए उन्होंने आप एसे पैदा कि है कि हालात हर जगा खराब हो गए और जब दोजार दो में मैंने इस काड़ जार में कदम रखां तो उस वक्त पूरी चारों तरह बाग लगी थी किसी को कोई सी पर बरुसा नहीं था यहां पर इतने हालात खराब थे कि रात को सो नहीं सकते थे दिन को चल नहीं सकते थे तो हमने कोशिश की लोगों ने एक विश्वास चिता है कि हमें कु कि जिस माहूल में वो जी रहे थे वो माहूल बहुत घतरा माहूल था तो लोगों का डर था दाशत थी लोगों के उपर ऐसे ऐसे हादसात हुए तो वो डर के मारे वो कहते थे सिर्फ आमना जाए अमन ही एक उनका अजड़ा था लेकिन आल्ला तरह का वाज़ा उनने बाजें उठती थी गाउं और शेहर के दरिम्यान की पॉलिटिक्स जो है लीडर्स किया करते थे अब वो तब्दील होकर के मधभ पे आ गई है अब लोग मधभी पॉलिटिक्स करें तो एक बार आपने उस वक्त टकर दी है अब फिर से आप जो है टकर देने जारे लेकिन उस वक्त गाउं शेहर की बात थी अब मधभ की बात है तो किस तरह से आप इस पॉलिटिक्स को आगे लेके जाएंगे यह उन्होंने कहा था कि गाउं और शेहर को भी उतनी तरकी ती जिदे गाउं को दी और यह था कि एक सूरत थी कि हमें शेहर तब आबाद है जब गाउ के लोग शेहर जाकर काम करएंगे या शेहर के लोग गाउं में आकर काम करेंगे उसे एक 종 nesse जो बेसिक इन्फर स्ट्रेक्शर है वो करेक्टिविटी का कंप्लीट हो ताक के साधन दैयार हो रिसौर्स दैयार हो तो आज एकर हमारे अला को में सडकों का जाल के फासल जाल जब 2002 से पेशतर connectivity पांच पॉइंट कुछ परसंट थी, तो 87 पॉइंट कुछ परसंट है, तो आप अन्दादा लगाईए कि उस 5 परसंट से 87 पर दोजार 14 तक मैंने पहुचाई, तो उसमें हमारा कमाल कितना है और उनका जवाल कितना है, तो इसके साथ आज अगर हमारे उग भी पॉलिटिक्स चल रही, इसको कैसे रोकिंगें? ने देखें मजबी आज ये, ये कोई, ये मॉमरी फेज होते हैं, टेंप्ररेरी फेज होते हैं। लेकंद यह नुक्सानदे भी थाबिव थाभिगी हैं? नई, नुक्सानदे तो होते हैं, लेकिन आम झूं आप अंद लोग सीखें कि इन दू हमें सियासत पे हैं, जब जलोग बचने हैं तो वे हिंदू, बसन्मान, सेक्षाही नहीं हमारा बाइस जा रहा है, हमारी संस्कृति है, हमारा उठासा बैटाicationsा है, हमारा रेंजान एक, हमारा उसी गाहूमे कपरिस्थान, उसी गाहूमे श्वाधान, तो ये चीज़ें कुछ लोग बाहर से आते हैं तो माहूल का घाप करने की कोशिश करते हैं तो उससे कोई फरक ने पड़ता है एक आखरी सवाल आपसे पूशता हूँ जिस तरह से अगर हम सियासी हल चल देखें इस वकत कहा जाता है कि जब हम किसी लेमेन से बात करते हैं या किसी भी जगह दो चार लोग दुकान पर बैठते हैं तो बात करते रहते हैं मजीद साब यह सीट निकाल चुके थे लेकिन फिर भी यहां पर वही हो गया जो पिछली बार हार का शिकस सब को करना पड़ा अगर यह सारे लोग एक जुट हो करके लड़ते तो यह जीट जाते यह खुद जो है कॉमनल जो फोर्स हैं उनको आगे ले जाने के लिए आपस है मेरे मेरा काइद मेरे गुलाम नवी अजाद साब है तो मेरा लीडर गुलाम नवी अजाद साब का साफ विजिन है उसमें कोई कन्फूजन नहीं है इनके उपर यह कन्फूजन के शिकार है तो आप मुझे बता दीजिए कि इस वक्त गुलाम नवी अजाद साब की सोच क हैं उनकी सोच है कि बेरोजगारी इस वक्त अरूजब है पड़े लिखे नावजवान हैं और उनको वो गलत रास्तों पेचार के हैं यह यह जो लोग हैं इनको सोचना चाहिए कि अगर किसी भी अलाके में हम गलत सोच लेके जाएंगे तो वो एक नुकसान दे चीज़ होगी आने वाली संतान के लिए आने वाली पोद के लिए क्योंकि गलत रास्ते हैं और नशे की लात की तर्व हमारे बिरोजगार नशाएंगे तो इस वक्त हमने कोशिश कर रही है कि उस लात को खंद करने के लिए हम लोगों का जामिया प्रोग्राम हो गुलाम दे भी का क्या है कि यह मैं किस हिसाब जिखोंगा अगर मैं बात करूं नाशनल कांफरेंस की मैं बात करूं कांग्रेस की मैं बात करूं बीजेपी की तो कांग्रेस और नाशनल कांफरेंस कुद पर कुद कान्फूजन के शिखा रहे हैं एलाइंस से फ्रेंडली आगे तो कोई केंडिडेट आपके साथ अंदर से मिल रहा है कि वो भी आपके लिए ही स्पोर्ट करेगा अगर में उसको वेलकूम करूँगा आजाए मेरी स्पोर्ट करे तो मैं जो अगर मैंने दाथ का दम चलना होगा पांच ही चलूगा पांच तो चल ले तो चलिए स्कूल कॉलिजिज के हवाले से बात करेंगे कहा जाता है कि आपने काफे सारे ब्लॉक्स तैसिल अपने टैनुवर में लोगों को दिये लेकिन आप जो है इनकी खास्ता हालत भी है बिल्डिंज की स्ट्राक्ट्टर कहीं नहीं है दूसरा यह है कि जिस तरह से आप देख रहे हैं कि स्कूलों के अंदर स्टाफ पूरा नहीं है तो अगर पूरा एलेक्शन कंप्लेट होने के बुद आप जीट जाते हैं तो इनके लिए क्या करेंगे लिकिन उस निजाम की तब्दीरी में बहुत सारे मुश्कलात लोगों को दरपेश है कहीं काम नहीं है मन जोरी लोगों को गाउं के अंदर मिलती थी एक स्पोर्ट थी मन्रे का खतम है पीमें वाई में कुछ मकान आये कुछ मकान नहीं आये और कुछ जहां आपे अलाके में ब्यार जेब आता था वो गई नहीं है 14th FC तक यह चला उसके बात बात हो गया अब हमारा यह है कि कि स्टाफ नहीं है यहां घर एक अलाके के अंदर मैंने दिखा के लोगों ने बार बार है अविस्ट्रेशन को गां कि सकूल में स्टाफ नहीं है हैं और यह मुझे मुझे मोगा讲 है इंशाब आप ये काम तो कर रहे हैं मैंने तो मैं गाउं गाउं जाके पंचाइट पंचाइट जाके इसका रिवीव फिर उस वक्त करूगा पहले तो ये मुझे वोट करें मुझे किसी मगाम में लाएं फिर मैं अपनी रंड दीती के बारे में आप लोगू से बहुत शुक्रिया हमारे क्या कुछ आप कहेंगे तब सरे में बता सकते हैं इजाज़त दीजिए अला पर